तो hey guys, I hope you people are doing well. आज का जो मैं टॉपिक लेके आया हूँ वो है connected bodies के न्यूमेरिकल हमें करने हैं। पर यार connected bodies के न्यूमेरिकल करने के लिए आपको ना उसके कॉन्सेप्ट बिल्कुल अंदर घुस के पता होना चाहिए। तो कॉन्सेप्ट कुछ उसमें जो अप्लाई होगा वो है न्यूटन का सेकंड लॉ और कुछ नहीं, सीधी सी बात है, ठीक है। अगर आपको न्यूटन का सेकंड लॉ आता है तो आप connected bodies के क्वेश्चन कर ले जाओगे आराम से, ठीक है। तो जो आज मैं हम लोग क्वेश्चंस करेंगे वो आराम से आप कर सकते हो अगर आपको न्यूटन का सेकंड लॉ पता है तो। चलिए देखिए, ध्यान से सुनिए कैसे करते हैं। मान लो आपके पास कोई बॉडी है, पहले हम ना न्यूटन के सेकंड लॉ को समझते हैं, कैसे अप्लाई करना है, मैं ये सिखा रहा हूँ आपको। मान लो आपके पास एक बॉडी है और इस पर ना ये 2 kg की बॉडी है मान लो, और आप यहाँ से लगाया 10 न्यूटन का फोर्स और यहाँ से कितने का फोर्स लगाया, मान लो 5 न्यूटन का फोर्स लगाया, ठीक है। और आपसे बोला गया कि भाई ये कितना एक्सेलरेशन हुआ है इस बॉडी में, ये बॉडी मूव कर गई आगे को, और कितना आपसे पूछा गया कितना एक्सेलरेशन हुआ है। तो न्यूटन का सेकंड लॉ आपको पता है कैसे अप्लाई करा जा सकता है। F net is equal to क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। ध्यान रखें हमेशा इसको ऐसा लिखने की आदत डालें, F net is equal to mass into acceleration. Net force जो होता है, कितना फोर्स बच गया है जिसकी वजह से बॉडी मूव कर गई है। तो देखो जरा, 10 यहाँ से लग रहा था, 5 यहाँ से लग रहा था, यानी कि 10 बढ़ा था। तो 10 देखो 10 यहाँ लग रहा है, 5 यहाँ लग रहा है, माइनस is equal to क्या, मास कितना है 2 इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है। तो यहाँ से क्या है 5/2, 2.5 इसका एक्सेलरेशन आ जाएगा, 2.5 metre per second square. I hope समझ में आया हो। ये था बिल्कुल ही बेसिक समझाने के लिए आपको कि न्यूटन का सेकंड लॉ कैसे अप्लाई करा जाता है। हमेशा ध्यान रखें F net is equal to mass into acceleration. चलिए अब क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। नेट फोर्स का मतलब आप जान चुके हैं तो अब आपको समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले क्वेश्चन करते हैं। आपने ये वाले क्वेश्चन देखे होंगे connected bodies में, जैसे ब्लॉक, मतलब कुछ ब्लॉक्स होंगे वो आपस में जोड़ दिए जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, 2 kg का ब्लॉक है, इसको मैं आपको डीपली समझाऊंगा। देखो 2 kg का ब्लॉक है, 3 kg का ब्लॉक है, यहाँ से आपने फोर्स लगाया, मान लो 12 न्यूटन का फोर्स लगाया है। सवाल इनमें कैसे बने जाते हैं, दो तरह के सवाल इसमें बनते हैं इन क्वेश्चनों में। वो है एक तो एक्सेलरेशन निकालने के लिए पूछा जाता है, दूसरा जो बोला जाता है वो जो यहाँ बीच का जो फोर्स होगा जहाँ पे चिपके हुए हैं, कॉमन इंटरफेस जहाँ पे होगा, उस फोर्स को निकालने के लिए ये आपको बोलेगा। दो सवाल इसमें बहुत कॉमन है, ठीक है। तो पहले एक्सेलरेशन निकालने का एक सीधा डायरेक्ट फॉर्मूला आपको बता रहा हूँ जो आप डायरेक्ट इसमें लगा सकते हो और आप एक्सेलरेशन वहाँ पर निकाल सकते हो। तो एक्सेलरेशन निकालने का एक डायरेक्ट फॉर्मूला समझ लो कैसे करते हैं, मैं पहले लिख लेता हूँ उस फॉर्मूले को। वो है कि टोटल नेट फोर्स जो लग रहा होगा, टोटल नेट एक्सटर्नल फोर्स, ये ध्यान रखें, नेट एक्सटर्नल फोर्स जो लग रहा होगा टोटल इस सिस्टम पे, इस पूरे सिस्टम पे, ये मेरे लिए अब सिस्टम है, कनेक्टेड है ना, तो मेरे लिए एक सिस्टम है। अभी connected bodies को आप एक सिस्टम मान लेना, तो उनमें जो नेट एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है, एक्सटर्नल बाहर से जो फोर्स लग रहा होगा, divided by total mass, total mass से डिवाइड कर दो और भैया आपके पास एक्सेलरेशन निकल के आ जाएगा आराम से। तो देखो acceleration is equal to net external force.
इस पूरे सिस्टम में, अब ध्यान रखिए हम इसको पूरा सिस्टम मान रहे हैं इस connected bodies को। इसमें देखो कितना एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है, वो लग रहा है कितना 12 न्यूटन का। टोटल मास कितना है 2 + 3, पूरे सिस्टम का टोटल मास कितना है 2 + 3, वो कितना हो गया 5, तो एक्सेलरेशन कितना आ रहा है 2.4 metre per second square. I hope समझ में आया हो, ठीक है। तो इस तरह से एक्सेलरेशन निकाला जाता है। अब बात करते हैं कॉमन interface पे जो फोर्स लग रहा होता है ना, मतलब ये इस पे कितना लगा रहा है, ये इस पे कितना लगा रहा है, ठीक है। तो चलो वो निकालते हैं कॉमन interface पे जो फोर्स लग रहा होगा, ये इस पे कितना लगा रहा है और ये इस पे कितना लगा रहा है, वो है वो वाला फोर्स है। तो हम एक काम करते हैं, अलग अलग कर देते हैं, देखते हैं ससुरा कहाँ से लग रहा है, ठीक है। तो ये मैंने क्या करा, ऐसा कर दिया और ये थोड़ा अलग कर दिया। तो ये लगाया 2 kg का और ये लगाया क्या, मतलब ये है 2 kg का और ये लगाया 12 न्यूटन का फोर्स। यहाँ से क्या था 3 kg था और कुछ तो दिख नहीं रहा है। ध्यान से सुनिए अब क्या बोलने वाला, न्यूटन का सेकंड लॉ ही अप्लाई होगा और कुछ नहीं। न्यूटन का सेकंड लॉ क्या बोलता है, F net is equal to mass into acceleration, है ना। हमने यहाँ से एक्सेलरेशन इसकी अभी निकाली, पूरा सिस्टम का जो एक्सेलरेशन आ रहा है वो कितना 2.4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ रहा है, अब भी निकाला तुम्हारे सामने। तो भाई अब देखो F net is equal to क्या हो जाएगा, इस बॉडी के लिए पहले लगा रहा हूँ मैं न्यूटन का सेकंड लॉ, फिर इस बॉडी के लिए भी लगा लूँगा। तो देखो मैं इसके लिए लगाऊंगा तो क्या है, F net equal to mass, mass कितना है 2 kg और ये एक्सेलरेशन कितना है वो कितना सॉरी 2.4 का लग रहा है, तो ये आ जाएगा 4.8। ये फोर्स है, ठीक है। ये कौन सा फोर्स है भाई, ये वो बचा हुआ फोर्स है जिसकी वजह से ये ब्लॉक आगे को एक्सेलरेट कर रहा होगा। कम ऑन यार, this is the beauty of second law. ये इस तरह से लिखा करो हमेशा, एफ नेट बता रहा है कि इतना बचा हुआ फोर्स है जो इसको आगे मूव करा रहा है, आगे एक्सेलरेट करवा रहा है। तो भाई ये 2 kg में देखो यहाँ से 12 न्यूटन लग रहा था, यहाँ से ये कितना लगा रहा होगा जिसकी वजह से ये नेट फोर्स इतना बच रहा होगा। देखो यहाँ से कितना लग रहा होगा, मेरे हिसाब से 7.2 न्यूटन लगना चाहिए। 12 में से जब 7.2 न्यूटन जब तुम घटाओगे तब तुम्हारे पास कितना आएगा, 4.8 न्यूटन आएगा, है ना। और 4.8 न्यूटन आएगा, ये वो फोर्स है जिसकी वजह से बॉडी एक्सेलरेट कर गई। तो यही देखो यहाँ से कितना लग रहा है, लगा दिया मैंने 7.2, ये वाले ने इस पर 7.2 लगाया होगा अंदर वहाँ कॉमन interface में। तो इसने जब इस पर लगाया एक्शन, तो to every action there is equal and opposite reaction. तो यहाँ कितना लगना चाहिए, 7.2 न्यूटन। तो चलो निकाल के भी देख लेता हूँ। अगर यहाँ पे देखो और कोई तो फोर्स है नहीं, तो वैसे तो आंसर ये आना चाहिए कि इसमें इसने इस पर ये लगाया होगा, लेकिन एक बार निकाल के भी देख लेते हैं तसल्ली करने के लिए यार। एफ नेट देखो उस पर लिखा है, एफ नेट इक्वल टू क्या, मास इंटू एक्सेलरेशन, न्यूटन का सेकंड लॉ। ये बेस्ट मेथड है फोर्स निकालने के लिए यहाँ पे। तो एफ नेट इक्वल टू क्या, mass into acceleration. F net क्या है, बचा हुआ फोर्स। तो चलो देखते हैं, F net equal to mass into acceleration. Mass कितना है 3, एक्सेलरेशन कितना है 2.4, तो आंसर ये खुद बोल रहा है कितना, 3 2 6 7.
7.2 न्यूटन फोर्स लग रहा है। तो वहाँ पे देखो मैंने यहाँ से भी बता दिया to every action there is equal and opposite reaction, और मैंने न्यूटन का सेकंड लॉ लगा के भी ये बता दिया कि भाई 7.2 न्यूटन बचा हुआ फोर्स है जो कि यहाँ से आ रहा है, इसने लगाया हुआ है इस पर, जिसकी वजह से बॉडी मूव कर गया हो। ओके, तो दूसरा सवाल मेरे पास ये मौजूद है यहाँ पे कि एक ब्लॉक है और यहाँ पे एक रोप है। ध्यान रखना इस रोप का मास दिया गया है, ये रोप मासलेस नहीं है, इसका मास दिया गया है 0.5 kg, ठीक है। और यहाँ से एक एक्सटर्नल फोर्स मतलब खींचा गया है इस रोप को, और कितने फोर्स से खींचा गया है, 15 न्यूटन के फोर्स से खींचा गया है। आपको ये बताना है, क्वेश्चन ये है कि इस ब्लॉक ने इस रोप पे कितना फोर्स लगाया है। Come on come on come on, क्या इस ब्लॉक ने इस रोप पे कितना फोर्स लगाया है? The force exerted by block on the rope, ठीक है, रोप पे कितना फोर्स लगाया है ये आपको निकालना है। तो यार तुम्हें कुछ दिख रहा होगा, ये कुछ connected bodies ही तो लग रहा है ना, ये देखो ये और ये एक दोनों कनेक्टेड नहीं है आपस में, स्ट्रिंग और ब्लॉक, तो ये पूरा मेरे लिए एक सिस्टम माना जाएगा बिल्कुल। तो इनका कुछ नेट एक्सेलरेशन होगा बिल्कुल, जिसकी वजह से ये आगे मूव कर जाएगा, और तब हम ये फोर्स निकाल पाएंगे। जैसे हम ये वही तो है जो कॉमन इंटरफेस पर जो फोर्स लग रहा होगा वही तो पूछ रहा है ये भी, तो ऐसा रिलेट करो तो ठीक है। तो न्यूटन का सेकंड लॉ तब लगाते हैं, पहले इसको क्या कर लेते हैं, एक्सेलरेशन निकाल लेते हैं। टोटल एक्सेलरेशन कैसे निकालेंगे अभी बताया था, क्या लगेगा नेट, देखो इस सिस्टम में नेट एक्सटर्नल फोर्स कौन सा लग रहा है, ये तो 15 newton divided by total mass of the system. इस सिस्टम में एक ही आ रहा है, एक ही आ रहा है, तो ये आ गया 7.5 kg, 7 + 0.5 7.5, ठीक है। तो यहाँ से जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, है ना, ये आ गया समझ में। अब मुझे ये बीच का फोर्स लगाना है जो इसने इस पे लगाया हुआ, इसने इस पे लगाया हुआ, ठीक है। तो एक काम करते हैं, अलग अलग कर लेते हैं इनको, इसको अलग कर दिया, इस रोप को भी अलग कर दिया। तो ये जो ब्लॉक है 7 kg का, इस पर लगा देते हैं न्यूटन का सेकंड लॉ। तो न्यूटन का सेकंड लॉ लगाऊंगा अगर F net is equal to क्या हो गया, mass into acceleration. F net कितना है, मास कितना है, सॉरी मास कितना है 7 kg और एक्सेलरेशन 2, तो यहाँ से आ रहा है ये आंसर 14 न्यूटन। तो अब देखो जरा एफ नेट कितना बच रहा है, 14 न्यूटन, मतलब बचा हुआ फोर्स जिसकी वजह से ये आगे को मूव करे। देखो एक्सेलरेशन यहीं का तो होगा, ठीक है। तो फोर्स ये 14 न्यूटन किधर की तरफ लगना चाहिए, इधर की तरफ, ये 14 न्यूटन होगा, ठीक है। और जो ये 14 न्यूटन है ये रोप ने इस पर लगाया है ब्लॉक पे, तो to every action there is equal and opposite reaction. तो देखो यहाँ से भी 14 न्यूटन ये भी इस पे लगाएगा, तो ब्लॉक ने रोप पे कितना लगाया, 14 न्यूटन लगाया, ठीक है। अब देखो जरा यहाँ पे आप ये देखो, यहाँ से 15 न्यूटन लग रहा था ना, 15 न्यूटन लग रहा था, तो तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा कि नेट फोर्स जो इस रोप पे लग रहा है वो 1 न्यूटन का लग रहा है, 15 माइनस 14 1 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, जिसकी वजह से ये आगे मूव कर रहा होगा। अगर मैं इसको लूँ बस, तो निकाल के भी देख लेते हैं अगर कुछ और भी समझना हो आपको। F net equal to mass into acceleration, mass कौन सा वाला, इसका 0.5, एक्सेलरेशन कितना है 2। तो देखो यहाँ से ये भी बोल रहा है, न्यूटन का सेकंड लॉ भी बोल रहा है कि ये जो रोप है इस पर 1 न्यूटन का फोर्स बचा जिसकी वजह से ऐसे एक्सेलरेट कर गया, आगे को एक्सेलरेट कर गया। I hope ये कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया होगा आपको। तो चलिए एक दूसरा क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे बोला गया है कि एक वुडन ब्लॉक है और एक किसी सॉफ्ट सरफेस पे रखा गया है। तो शुरुआत में यहाँ पे बोला गया है कि इसके ऊपर ना, पहले तो शुरुआत में ये है, मतलब शुरुआत में जो ब्लॉक है वो ऐसा रखा हुआ है सॉफ्ट सरफेस पे, और दूसरे केस में क्या बताया गया है कि 2 kg की जो ये ब्लॉक था 2 kg का, उसके ऊपर ना आयरन ब्लॉक रख दिया। अब जैसे ही आयरन ब्लॉक रखा 25 kg का, तो ये ना नीचे धंसने शुरू हो गया। मतलब ये जो सॉफ्ट पीस था, ये जो सॉफ्ट सरफेस पे रखा गया, ये ना ये ऊपर से इतना वेट हो गया कि ये दबना शुरू हो गया, मतलब अंदर की तरफ ऐसे यील्ड करना शुरू कर गया। तो यहाँ पे एक्सेलरेशन दे रखा है 0.1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, वो ऐसे एक्सेलरेट कर रहा होगा अंदर की तरफ, ऐसे यील्ड कर रहा होगा अंदर की तरफ, ठीक है। तो आपसे सवाल पूछा जा रहा है कि जो ग्राउंड जो है वो कितना रिएक्शन देगा पहले केस में और सेकंड केस में, ये सवाल था इसमें। सब फिर से बताता हूँ, ग्राउंड सॉरी ये जो सरफेस है, मेरा बोलने का जो मतलब है जो सरफेस है, ग्राउंड नहीं है यहाँ पे, सरफेस है, वो सरफेस कितना इस पर रिएक्शन दे रहा होगा दोनों केसेस में, ये सवाल था, ठीक है। बाय मिस्टेक मैंने ग्राउंड बोल दिया। देखो तो यहाँ पे क्या है, अब ये कितना है, मास लग रहा है कितने का, 2 kg का, ठीक है। तो यहाँ पे वजन कितना आ जाएगा इसका, m into जी, जी मान लेते हैं, चलो 10 न्यूटन ले लेते हैं, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ले लेते हैं जी को। तो ये न्यूटन कितना न्यूटन आ जाएगा, ये आ जाएगा 2 इंटू 10 यानी कि 20 न्यूटन, ठीक है। 20 न्यूटन का इसका वजन नीचे को तरफ लग रहा होगा। अब जो रिएक्शन होगा, तो to have reaction there is equal and opposite reaction R। अगर आप न्यूटन का लॉ लगाना चाहो यहाँ पे लगा सकते हो, एफ नेट इक्वल टू क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन तो हो नहीं रहा इस केस में, तो ये तो जीरो है। तो एफ नेट मतलब कौन से फोर्स, कोई भी ले लो, इसमें बड़ा एफ माइनस 20 ले लो, are minus 20 ले लो, is equal to क्या, एक्सेलरेशन हो नहीं रहा, तो रिएक्शन किसके बराबर हो गया, 20 न्यूटन के बराबर हो गया। तो ये जो सरफेस इसने 20 न्यूटन का रिएक्शन लगाया हुआ ताकि क्योंकि ये बॉडी को इक्विलिब्रियम में ला रहा है, ठीक है, स्टैटिक इक्विलिब्रियम में। अब बात करते हैं इस वाले केस में, ये है कि दोनों कनेक्टेड, देखो आपस में चिपके हुए हैं, सेम वैसे सीन बन चुका है, बस वर्टिकल केस में आ रहा है और कुछ नहीं है। तो ये ना नीचे की तरफ आ रहा है, टोटल सिस्टम जो है एक्सेलरेट कर रहा है नीचे की तरफ। तो एक काम करते हैं, एक्सेलरेशन का कॉन्सेप्ट मुझे पता है, तो एक काम करते हैं, इन दोनों को ना एक ही बॉडी मान के चलते हैं। मतलब अगर मैं इनको बोलूँ कि ये दोनों को मिला के एक बॉडी बन गई है, दोनों को मिला के टोटल मास कितना हो गया, 27 kg, है ना। इसका वजन कहाँ लग रहा होगा, नीचे सरफेस पे, जो भी ये सरफेस है सॉफ्ट सरफेस, तो 270 न्यूटन का वजन लग रहा होगा। वेट 227 kg का मास है, 270 न्यूटन उसका वेट है जो उसको नीचे खींच रहा है। जी के साथ मल्टीप्लाई करके इतना आया 270 न्यूटन मास का, ठीक है, मास का मल्टीप्लाई करा जी के साथ इतना आया। अब भैया यहाँ से रिएक्शन लग रहा होगा, यही तो निकालना है, यही तो बोला है जो सरफेस ने जो रिएक्शन लगाया है इस पर, है ना। अब लेकिन ये एक्सेलरेट कर रहा है नीचे की तरफ, तो इसका मतलब ये बड़ा होगा जिसकी वजह से एक्सेलरेट कर रहा है। तो इक्वेशन लिख लेते हैं, एफ नेट इक्वल टू क्या होता है, mass into acceleration. Net force जो इसे नीचे खींच रहा है, वो कहाँ पे लिखूँ मैं नेट फोर्स, तो यहाँ पे लिख लेते हैं, जगह नहीं है, छोटा सा बोर्ड है मेरे पास, गरीब आदमी, ठीक है। तो F net equal to mass into acceleration, तो क्या हो जाएगा, देखो नीचे की तरफ जा रहा है यानी कि 270 न्यूटन बड़ा है, और minus R is equal to mass, mass जो है 27 kg into acceleration जो है 0.1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो 270 माइनस क्या हो जाएगा 2.7 is equal to R, ठीक है। तो यहाँ से जो आएगा वो आएगा 3 2 8 और 1 7 2, ये 6 267 I think इतना आना चाहिए, एक बार चेक कर लेते हैं। 0 3 0 2 8 7 7 7 का 6 एंड 2 70, हाँ इतना आ जाएगा, ठीक है। ये इतना न्यूटन यहाँ पे आ रहा है न्यूटन, तो 267.3 न्यूटन यहाँ पे रिएक्शन फोर्स लगेगा सरफेस के द्वारा। I hope connected bodies के ये वाले कॉन्सेप्ट आपको आ गए हों। अगर ये वाले कॉन्सेप्ट आपको आ गए हैं तो आप पुलीज वाले कॉन्सेप्ट भी कर सकते हो, जो कि मैं अगले वीडियो में ज़रूर लेके आऊँगा।